Active and passive voice. इससे पहले कि हम Active और Passive के रूल्स को देखें और जानें कि किस तरह से कोई भी सेंटेंस Active से Passive में और Passive से Active में कन्वर्ट होता है, थ्री टर्म्स को जानना बहुत ज़रूरी है। हम रूल्स को जानने से और सीखने से पहले इन थ्री टर्म्स को सीखेंगे। अगर आप ये थ्री टर्म्स अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो आपको रूल्स समझना भी आसान लगता है, उसमें आपको काफ़ी हद तक आसानी महसूस होती है। Active, Passive and Voice, ये वो थ्री वर्ड्स हैं, थ्री टर्म्स हैं जिनको हम सबसे पहले समझेंगे। Voice, Voice का मतलब है फॉर्म ऑफ Verb, यानी फॉर्म ऑफ Verb कोई भी form, first form, second form, third form, कोई भी जो फॉर्म है Verb की उसको हम Voice कहते हैं। हेल्प, हेल्प्स, हेल्पिंग, हेल्प्ड, ये सारी के सारी फॉर्म ऑफ Verbs हैं जिनको हम Voice कहते हैं। Active, Active का मतलब है alive, functional, going, live, busy, running, operating. और अगर मैं इसको आपके लिए सिंप्लीफाई कर दूं तो Active का मतलब है वो जो काम कर रहा हो या काम कर रही हो। तो जो काम में बिजी हो, काम कर रहा हो, फंक्शनल हो, उसको हम कहते हैं वो Active है। Passive, passive is the opposite of active. Active का जो ऑपोजिट है वो Passive है। Passive का मतलब है silent, static, uninvolved, sluggish, lazy, not acting, dead. So जो काम ना कर रहा हो वो Passive है। अब थ्री टर्म्स हमारे पास आ गई। Voice का मतलब है फॉर्म ऑफ Verb, Active का मतलब है जो काम कर रहा हो और Passive का मतलब है जो काम ना कर रहा हो। अब किसी भी सेंटेंस में Voice जो है, फॉर्म ऑफ Verb जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये हमें बताती है कि कौन Active है और कौन Passive है। किसी भी सेंटेंस में Active या Passive को डिटेक्ट करना बहुत डिफिकल्ट है।
हमें नहीं पता कि कौन Active है कौन Passive है। ये ऐसे ही जैसे आपके पास दो थैले पड़े हों और आपको पता नहीं कि इस थैले में क्या है और इस थैले में क्या है। सो, इस सूरत हाल में फॉर्म ऑफ Verb, Voice या Verb हमें बताती है कि कौन Active है और कौन Passive है। सो, जब भी आप कोई सेंटेंस पढ़ें जिसमें आपको ये कहा गया हो कि Change Passive into Active या change passive into, uh, passive into active या Active into Passive, आपने सबसे पहले जो फॉर्म ऑफ Verb है उसको फाइंड आउट करना है और उसको अंडरलाइन कर लेना है। फिर आपने उसको देखना है कि क्या जो फॉर्म ऑफ Verb है वो हमें बता रही है कि, अ, काम करने वाला Active है या Passive है। ये टू सेंटेंसेस मैंने लिखे हैं, इनको आपने बहुत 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 ध्यान से समझना है। पहले सेंटेंस को हम देखते हैं, She helps an old lady. ठीक है, यहाँ पर ये है जी Voice, form of Verb, she helps, तो कौन Active है? ये Active है। आपको कैसे पता चला? क्योंकि जो काम है वो डायरेक्ट ये कर रही है, जो Verb है वो डायरेक्ट इसके साथ इस्तेमाल हुआ है। She is active, an old lady, तो ओल्ड लेडी पे काम किया जा रहा है, ठीक है, वो कोई काम नहीं कर रही इसलिए वो Passive है। अब सेकेंड सेंटेंस को हम देखते हैं, an old lady is helped by her. ठीक है, यहाँ पर बूढ़ी औरत पहले आ गई और लड़की बाद में चली गई। So an old lady Passive है, इज हेल्प्ड बाय हर, ठीक है, ये Active है क्योंकि ये हेल्प कर रही है। सो फॉर्म ऑफ Verb हमें बता रही है यहाँ पर इज हेल्प्ड के मदद की जाती है। किसकी मदद की जाती है? बूढ़ी औरत की, लेकिन जो मदद कर रहा है वो बाद में आ गया। ठीक है, यहाँ पर जो काम है वो डायरेक्ट काम करने वाले के साथ इस्तेमाल नहीं हुआ जैसे यहाँ पर है। अब एक और चीज़ देखिएगा कि Active Voice में जो शख्स Active है उसको इंपॉर्टेंस दी जाती है, वो पहले आ जाता है और Passive बाद में आता है। लेकिन अगर आपने Passive Voice बनाना है तो जो काम नहीं कर रहा, जो Passive है उसका जिक्र पहले आएगा और जो काम कर रहा है उसका जिक्र बाद में आएगा। अगर आप ये दोनों पिक्चर्स देखें तो आपको आइडिया होगा, Active Voice में Active पहले आ गया और Passive Voice में जो बंदा Passive है, जो काम नहीं कर रहा, वो पहले आ गया। Active में Active को इंपॉर्टेंस दी जाती है और Passive में Passive को इंपॉर्टेंस दी जाती है। अब आप ये भी याद रखिएगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ और इजी सी ट्रिक बता रही हूँ। चाहे आप, आ, Past की बात कर रहे हैं, Present की बात कर रहे हैं, Future की बात कर रहे हैं, और उनके अंदर आने वाली जितनी भी फॉर्म ऑफ Tenses है उनकी बात करें, चाहे वो इंडेफिनेट है, कंटिन्यूअस है, परफेक्ट है, परफेक्ट कंटिन्यूअस है, सब में सब में जब भी आप Passive Voice बनाएंगे तो हमेशा थर्ड फॉर्म इस्तेमाल होगी सब में, चाहे वो कंटिन्यूअस है, परफेक्ट है, परफेक्ट कंटिन्यूअस है, कोई भी फॉर्म ऑफ टेंस है, सब में आप थर्ड फॉर्म यूज़ करेंगे जब आप Passive Voice बना रहे होंगे। अब टू इंपॉर्टेंट रूल्स हैं जिनको आपने समझना है। पहली बात जो मैं आपको ऑलरेडी पिछली स्लाइड में बता चुकी कि थर्ड फॉर्म ऑफ Verb हम यूज़ करते हैं, और दूसरा रूल ये है the place of subject and object is interchange. जब आप Active को Passive में चेंज करते हैं तो क्या होता है, काम करने वाला और जिस पे काम कर रहा उनकी जगह तब्दील हो जाती है। Passive में Passive पहले आ जाएगा और Active बाद में चला जाएगा। ठीक है, ये मैंने आपको पिछली स्लाइड में भी बताया है, उसको आप दोबारा सुन सकते हैं। तो ये दो बातें आपने याद रखनी है जो सिंपल टू रूल्स हैं। अब यहाँ पर हम रूल्स देखेंगे कि किस तरह से Active Passive में चेंज होता है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपल Present है, कंटिन्यूअस है, परफेक्ट है, फिर Past आ गया। आप कोई भी टेंस है सब में हमने Passive Voice बनाते हुए थर्ड फॉर्म यूज़ की है। Given, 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 आप यहाँ सब देख सकते हैं। ठीक है, अब मैं अगली स्लाइड भी आपको दिखा दूँ। ये देखिए Past है, ठीक है, Future है, सब में आप थर्ड फॉर्म यूज़ करें। ये कॉमन है Passive Voice बनाते हुए, चाहे कोई भी टेंस आप यूज़ कर रहे हैं। Active Voice में आप वही हेल्पिंग Verb और वही सारी फॉर्म्स लगाएंगे जो आप लगाते हैं Tenses में। अगर आपको Tenses में कंफ्यूजन हो तो आप मेरी जो दूसरी वीडियोस हैं जिनमें Tenses मैंने बताए हुए हैं वो आप देख सकते हैं। अब एक और चीज़ कि आप यहाँ पर आप देखेंगे सिंपल Present है, ये Present इंडेफिनेट है, तो यहाँ पर जब हम Passive Voice बनाएंगे तो हेल्पिंग Verb हम यहाँ पर कॉन्टिन्यूस के यूज़ करेंगे। कॉन्टिन्यूस में हेल्पिंग Verb कॉन्टिन्यूस के यूज़ होंगे, लेकिन परफेक्ट में हेल्पिंग Verb परफेक्ट कंटिन्यूस के यूज़ होंगे। ठीक है जी। Gives, give, give, gives, am given, is given, are given, am giving, is giving, are giving. अब यहाँ पर आप देखो कि हमने थर्ड फॉर्म बनानी है, ठीक है ना, तो I N G कहाँ जाएगा? I N G को हम कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि हमने इसको सेंटेंस में रखना तो है कंटिन्यूटी शो करने के लिए। एम बीइंग गिवन, तो I N G जो है वो हम बीइंग के साथ लगा देंगे ताकि सेंटेंस में काम के जारी होने की जो सेंस है वो भी बरकरार रहे। सो एम गिवन, लेकिन हमें थर्ड फॉर्म भी लगानी है, ठीक है, तो I N G जो है वो बीइंग में चला जाएगा और थर्ड फॉर्म यहाँ लग जाएगी। इसी तरह से हैज़ गिवन, तो मैंने आपसे कहा कि जो परफेक्ट के हैं वो परफेक्ट में हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूस के हेल्पिंग Verb यूज़ करेंगे, हैज़ बीन गिवन।
इसी तरह से सारे जितने भी Tenses हैं उन्हीं में आप इसी तरह से इन्हीं रूल्स को फॉलो करेंगे। सिंपल पास्ट है तो आप इसमें कंटिन्यूअस के यूज़ करेंगे, वॉज और वर, हेल्पिंग वर्ब्स। Past continuous है, ठीक है, इसमें भी इसी तरह से आगे जैसे हमने Present में देखा। परफेक्ट है तो परफेक्ट में भी इसी तरह से ही, ठीक है, और Future में भी आप इसी तरह से रूल्स को फॉलो करेंगे। अब यहाँ पर ये मैंने लिखा है आपके लिए, जो मैंने आपको बता रही थी, याद रखिएगा कि अगर आपका सेंटेंस सिंपल है, सिंपल से मुराद ये कि इंडेफिनेट है, तो उसमें हम कंटिन्यूअस के हेल्पिंग Verb यूज़ करेंगे, चाहे वो पास्ट है, Present है या Future है। कंटिन्यूअस में कंटिन्यूअस के हेल्पिंग Verb ही यूज़ होंगे, परफेक्ट में परफेक्ट कंटिन्यूअस के हेल्पिंग Verb हम यूज़ करेंगे। कुछ सेंटेंसेस मैंने लिखे हैं कि हम देखें किस तरह से हम इनको Active से Passive में चेंज करते हैं। The cat killed the rat, active voice है और ये आपका सिंपल पास्ट टेंस है, यानी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। अब यहाँ पर हेल्पिंग Verb हमने कंटिन्यूअस के यूज़ किए, ठीक है। The rat was killed by the cat. अब पैसिवाइज हमने बना दी, यहाँ पर रैट कोई काम नहीं कर रहा था, चूंकि हमने Passive Voice बनाना है तो हम Passive को पहले ले आएंगे और Active को बाद में। इसी तरह से the cat was killing the rat, active voice है, ठीक है। The cat was being killed by the rat. अब रैट फिर से Passive में, Voice में Passive है तो हम इसको पहले ले आएंगे और Active को बाद में। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंटिन्यूअस में कंटिन्यूअस के ही हेल्पिंग Verb यूज़ होंगे और हमने I N G को बीइंग में चेंज किया और यहाँ पर थर्ड फॉर्म लगा दी। The cat had killed the rat, the cat had been killed by the rat. Exercise में मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं आपके लिए, आप इन फाइव सेंटेंसेस को Passive Voice में चेंज कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर इनके आंसर्स बताइएगा। जहां आपको प्रॉब्लम हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं आपको हेल्प आउट करूंगी। ये फाइव सेंटेंसेस हैं जो Active में लिखे हुए हैं, आपने इनको Passive में चेंज करना है। The old man made disturbance at the meeting. All loves him a lot. I see a silver cloud. The wolf chased the sheep. The dog drank all the milk. Thank you very much.